नमस्कार, मेरा नाम केशव कुमार झा है और आप LiveCities देख रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ डॉक्टर KK agrawal जी हैं, पद्मश्री पूर्व इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। जिस तरह से भारत में कोरोना से निजात दिलाने के लिए दो वैक्सीन का निजात किया गया है, लेकिन इसके विश्वसनीयता पर लोग सवाल उठा रहे हैं, क्या आखिर ये कोरोना वैक्सीन सार्थक रहेगी कोरोना से निजात दिलाने के लिए? इन्हीं मुद्दों पर बातचीत करेंगे डॉक्टर KK agrawal जी से। सर, जो वैक्सीन दो निजात हुआ है भारत बायोटेक का और serum institute का, कितना कारगर होगी ये दोनों वैक्सीन कोरोना से निजात दिलाने के लिए?
ये सवाल तो हमने आज तक रेबीज़ वैक्सीन के बारे में नहीं पूछा, ये सवाल किसी ने आज तक फ्लू वैक्सीन के बारे में नहीं पूछा, एमएमआर वैक्सीन के बारे में नहीं पूछा, बीसीजी वैक्सीनेशन के बारे में नहीं पूछा, तो अब क्यों पूछ रहे हैं हम लोग? क्यों लोगों को डर लग रहा है? अरे भाई, जो कुत्ते के रेबीज़ का वैक्सीन होता है वो बिल्कुल कोवैक्सीन की तरह ही होता है। जैसे कोवैक्सीन बना है वैसे ही रेबीज़ का वैक्सीन बनता है। ऐसा कोई वैक्सीन नहीं बना है भारत के अंदर में जो पहले नहीं बना हो बीमारियों के लिए। फ्लू वैक्सीन में भी सत्तर परसेंट एफिकेसी होती है, इसमें भी सत्तर परसेंट एफिकेसी है। तो क्यों लोग सवाल उठा रहे हैं इसके अंदर में? लोग कह रहे हैं कि कोवैक्सीन जल्दी बना दिया, मैं तो कह रहा हूँ लेट बनाया। आज छः महीने का ट्रायल चाइना का अवेलेबल है कोवैक्सीन के ऊपर। मैं कोवैक्सीन जैसे वायरस के ऊपर में, तो डर किस बात का है आपको? मैं तो कह रहा हूँ पंद्रह अगस्त को ला देना चाहिए था इनको कोवैक्सीन जैसा वैक्सीन। ये तो होना ही है। देखिए, दो सौ वैक्सीन कंपनियां बना रही हैं, सात परसेंट सक्सेसफुल होंगे, चौदह वैक्सीन सक्सेसफुल होंगे, तो चौदह लड़ेंगे नहीं कि आपस में मेरा अच्छा, मेरा अच्छा, मेरा अच्छा, मेरा अच्छा, ये तो होगा। इसमें क्या डिफ़िकल्टी है? अभी तो ये जो वैक्सीन वार है ये तो एक्सपेक्टेड थी, और ये वैक्सीन वार तो पूरे दुनिया में चलेगी। हर केस के अंदर में किसी की डेथ हो जाएगी, लोग बोलेंगे वैक्सीन से हो गया। मेरे को नहीं लगता कि इस वक्त में जो लोग क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, अरे उनका तो नंबर ही नहीं आने वाला अभी। जो सारे लोग क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं उनकी उम्र पचास साल से कम है, उनको तो वैक्सीन तीन महीने बाद लगेगा, तब तक तो हमारे ऊपर में रिजल्ट देख लेना मेरे भाइयों। अभी तो ये वैक्सीन डॉक्टरों को लग रहे हैं, तीन महीने में जब आपका नंबर आएगा तो ट्रायल मिल जाएगा ना आपको। आप काहे को परेशान हो रहे हो? आप पब्लिक को क्यों बोल रहे हो मत लो? अरे भाई, अभी तो पहला हमारा है, हमारे को तो लगने दो। जब हम लोगों को लग जाएगा, पचास साल से ऊपर वालों को लग जाएगा, जब तक आपका नंबर आएगा तब बात करना। सारे लोग जवान लोग खड़े होके बोल रहे हैं कि ख़राब है, हम नहीं लेंगे, हम नहीं लेंगे। अभी तुम्हारे को मिल कहाँ रहा है? तुम्हारे को तो मिलेगा ही तीन महीने के बाद में। सो, आज की डेट में have faith in medical doctors. Remember, Covid का इलाज डॉक्टरों ने किया है, वैक्सीन अभी तक डॉक्टर सजेस्ट करते हैं, अभी भी डॉक्टर ही सजेस्ट करेंगे। आप कौन होते हो बोलने वाले कि हमें ट्रायल दिखाओ, हमें ये दिखाओ? आपने कभी हमसे पूछा कि जो दवाई का हम इस्तेमाल कर रहे हैं उसका ट्रायल दिखाओ? कभी आपने पूछा ये दवाई क्यों अप्रूव हुई है?
मतलब अभी तो सर ऐसा भी हो रखा है कि राजनीति भी हो रही है इस पर। कुछ लोग कह रहे हैं कि पहले प्रधानमंत्री Narendra Modi को मोदी को लेना चाहिए ताकि लोगों का विश्वास जीत सके कि ये वैक्सीन कारगर होगी।
Narendra Modi लें, amit shah लें, हर्षवर्धन लें, मैं लूँ, सब लेंगे, क्या दिक्कत है इसके अंदर में? इसमें आपको क्या फेथ चाहिए? कभी आपने पूछा कि मेरे को एक एस्प्रिन की गोली खानी है, पहले नरेंद्र मोदी जी एस्प्रिन की गोली खाएं, वो ठीक है। अगर मोदी जी अगर इंजेक्शन लोगों के सामने लेना चाहें वो उनकी पर्सनल चॉइस है, लेकिन याद रखिए मेडिकल प्रोफेशन पे आपको फेथ रखना होगा। अपने मेडिकल डॉक्टर से पूछो ना लगाना है कि नहीं लगाना, आप कौन होते हो? नहीं तो कल से पूछना चालू करो हर दवाई के ऊपर में कि दवाई का मुझे ट्रायल दिखाओ, मुझे इस दवाई के रिस्पॉन्स दिखाओ। ये सब पागलपन है, छोड़ दीजिए इसको।
लोगों का सवाल ये भी है सर कि जिस जो कोरोना पॉजिटिव हो चुका है और जीत चुका है जंग कोरोना से, क्या उनको लगाना चाहिए इस वक्त वैक्सीन?
तो आज आपने आज आपने फ्लू का वैक्सीन नहीं लगा रहे? क्या आप निमोनिया का वैक्सीन नहीं लगा रहे? क्या आप एमएमआर का वैक्सीन नहीं लगा रहे? तो आप पूछते हो क्या कि पहले हुआ था कि नहीं हुआ था? टेस्ट करते हो क्या हर वैक्सीन से पहले कि मेरे को हुआ था कि नहीं हुआ था? जो सदियों से वैक्सीन की प्रोटोकॉल चली आ रही है वो फॉलो हो रही है, इसमें इतना ज़्यादा डिस्कशन क्यों और नेगेटिव डिस्कशन क्यों और पॉलिटिसाइजेशन क्यों? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल गलत है।
मतलब जो शिकार हो चुका है उनको भी लगाना चाहिए।
बिल्कुल लगेगा और उनको लगना चाहिए और लगेगा और उनको लगना भी चाहिए। अगर नहीं लगवाना चाहते तो मत लगाओ ना, किसने बोला है आपको कि कंपलसरी थोड़ी है, मैंडेटरी थोड़ी है। कल ब, ब, आपको कुत्ता काट जाएगा, किसने बोला है कि लगवाओ? मत लगवाओ, आपकी मर्जी है। आपको टेटनस हो जाएगा तब समझ में आएगा ना, घर में किसी की रेबीज से मृत्यु हो जाएगी तब आपको समझ में आएगा। मैंडेटरी थोड़ी होते हैं, कोई पकड़ के थोड़ी लगा रहे हैं आपको। कम से कम अभी फ़िलहाल में जिनको लग रहा है उनको तो लगा, उनको तो लगाने दो ना। आप क्यों पीछे पड़ रहे हो कि डॉक्टर मत लगाएं, नर्सें मत लगाएं और हेल्थ केयर वर्कर्स ना लगाएं, सफाई कर्मचारी ना लगाएं। अरे भाई, जब तुम्हारा प्राइवेट सेक्टर में आएगा तुम सोच लेना तुम्हें लगवाना है कि नहीं लगवाना। इस वक्त में तो जो एसेंशियल है उनको लगवाना ज़रूरी है।
जो कोरोना पॉजिटिव है वर्तमान में, जिसका रिपोर्ट नेगेटिव नहीं आया है, क्या तीन महीने के बाद लगेगा?
उनको तीन महीने के बाद लगेगा। जो लोग यस, तीन महीने के बाद।
मतलब कोरोना में पॉजिटिव जब तक रिपोर्ट रहेगा तब तक उसको वैक्सीन नहीं मिलेगा।
अगर आपको नहीं लगना नहीं चाहिए, तीन महीने वेट करना चाहिए। लेकिन अगर आपको एसिम्टोमेटिक पॉजिटिव है तो फ़र्क नहीं पड़ता, उनकी प्रायोरिटी नहीं है। अगर उनको तीन महीने तक प्रोटेक्शन है, आप वैक्सीन क्यों वेस्ट कर रहे हो? तीन महीने बाद लगाओ।
लेकिन सर ये सवाल ये लोग ये भी कर रहे हैं कि कोरोना से जब मौत ही हो जाएगी लोगों के, जो जब हिम्मत हारी जाएंगे, जंग हारी जाएंगे लोग, तो फिर लगा के क्या फ़ायदा? तो क्या उससे पहले ही लगा लेना चाहिए लोगों को, कोरोना पॉजिटिव होने से पहले ही?
आज की डेट में बेस्ट है कोरोना का वैक्सीन लगाना। बीमारी कम है, डाउनवर्ड ट्रेंड के अंदर में है, मोर्टेलिटी कम है, नया स्ट्रेन भी इतना ज़्यादा खतरनाक नहीं है। तो आज की डेट में this is the best time to take a vaccine.
तो साफ तौर से अगर आप कोरोना पॉजिटिव हैं या corona positive negative report report आपकी आ गई है, फिर भी आपको कोरोना वैक्सीन लगाना ज़रूरी है, क्योंकि ये लगा लेने के बाद एक बार सावधानी ये मिल जाती है कि दोबारा आपको कोरोना नहीं होगा और कोरोना से आप जंग नहीं हारेंगे। दिल्ली से केशव झा की रिपोर्ट, LiveCities मीडिया के लिए।